नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं CROOKBOND series की एक और मज़ेदार comics super agent CROOKBOND KA NAYA HUNGAMA PART 2। मोटू बोला, लो भाई पाँच रुपये और मेरी जान बख्शो। कालू ने कहा, ठीक है बख्श दी, लेकिन फिर कभी इधर का रुख मत करना। मोटू ने कहा, भूल कर भी नहीं करूँगा। फिर जैसे ही मोटू बाहर निकला, CROOKBOND बोला, आए मोटू? मोटू सोचने लगा, ओह बॉन्ड भैया आ गए, अब वह मेरे इस हुलिये पर जरूर हंसेंगे और मेरा मजाक उड़ाएंगे। और हुआ भी वही। CROOKBOND ने कहा, हा हा हा, वाह मोटू भाई, क्या कटिंग कराई है, हो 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 हो। सच मोटू भाई, तुम्हें इस हुलिये में देखकर मेरे माँ बाप तो क्या, तुम्हारे माँ बाप भी तुम्हें नहीं पहचान पाएंगे। मोटू बोला, बस करो बॉन्ड भैया, बस करो, वरना मैं पागल हो जाऊंगा। CROOKBOND ने कहा, अच्छा तुम कहते हो तो चुप हो जाता हूँ, लेकिन मेरे भाई एक बात तो बताओ, भला तुम्हें ऐसी कटिंग कराने की क्या ज़रूरत थी? मोटू ने कहा, मैंने नहीं कराई, बल्कि इस सैलून के मूर्ख नाई ने सोते में मेरी यह गत कर दी। और मोटू ने CROOKBOND को सारी बात बता दी। सब कुछ सुनकर CROOKBOND ने कहा, खैर जो हुआ सो हुआ, कोई और न सही परंतु डैडी तुम्हें इस रूप में देखकर अवश्य प्रसन्न हो उठेंगे, आओ अब चले। मोटू बोला, लेकिन क्या तुम इस सैलून के गुंडों से मेरे अपमान का बदला नहीं लोगे? कमबख्तों ने जबरदस्ती मुझसे पैसे ऐंठे हैं। CROOKBOND ने कहा, किसी और दिन इन्हें मजा चखाएंगे, आज समय नहीं है, हमें इसी समय सेठ गूंगामल जी से मिलना है, सुना है उन्हें किसी से अपनी जान का खतरा है। मोटू ने कहा, ओह यानी नया केस? CROOKBOND बोला, हाँ, अब समय बर्बाद न करो और जल्दी से पीछे बैठ जाओ, हमें सात बजे से पहले पहले उनकी कोठी पर पहुंचना है। मोटू ने कहा, लेकिन घर से तो तुम यह कहकर चले थे कि हमें फूफा जी के मन मुताबिक एक शरीफ आदमी की तरह ओवरहॉलिंग करानी है। CROOKBOND ने कहा, वह भी ठीक ही कहा था, लेकिन सामान खरीदते समय मुझे अचानक ध्यान आया कि हमें आज शाम ही सेठ गूंगामल जी से मिलना है। मोटू ने कहा, ओह। और फिर CROOKBOND ने मोटरसाइकिल आगे बढ़ा दी। मोटू बोला, बॉन्ड भैया क्या तुम अपनी कटिंग आदि नहीं कराओगे? CROOKBOND ने कहा, तुमने करा ली, समझो मैंने करा ली, एक ही बात है, दोनों में से एक ही शरीफ काफ़ी है। तभी CROOKBOND को कुछ ध्यान आया। वह बोला, अरे मैं एक बात तो भूल ही गया था। मोटू ने कहा, क्या? CROOKBOND बोला, हमें कपड़े चेंज करने हैं, मैं तुम्हारे और अपने लिए नए कपड़े खरीद कर लाया हूँ। मोटू ने कहा, ओह, लेकिन हम कपड़े चेंज कहाँ करेंगे? CROOKBOND ने कहा, चलो किसी पार्क में चलते हैं, वहीं कहीं एकांत में कपड़े बदल लेंगे। मोटू ने कहा, ठीक है। निकट के ही एक पार्क के सामने CROOKBOND ने मोटरसाइकिल रोक दी और सामान रखने वाले बॉक्स से एक पैकेट निकाल लिया। CROOKBOND बोला, आओ भीतर चले। मोटू ने कहा, लेकिन बॉन्ड भैया, पार्क में तो काफ़ी सारे लोग बाग हैं, फिर कपड़े कहाँ बदलेंगे?
CROOKBOND ने कहा, मुझे ऐसी एक जगह मालूम है जहां कोई नहीं आता जाता। मोटू बोला, वह कौन सी जगह है बॉन्ड भैया? CROOKBOND ने कहा, कटीली झाड़ियों वाली जगह जहां सफाई कर्मचारी कूड़ा करकट डालते हैं। कुछ देर बाद CROOKBOND बोला, लो ये कपड़े तुम पहन लो, जल्दी करो। मोटू ने कहा, ठीक है। शीघ्र ही CROOKBOND ने कहा, वाह प्यारे मोटू, इस पोशाक में तो तुम किसी हीरो से कम नहीं लग रहे हो। मोटू बोला, और तुम भी बॉन्ड भैया, इस पोशाक में असली जेम्स बॉन्ड ही लग रहे हो। CROOKBOND ने कहा, आओ अब चलें। मोटू बोला, इन पुराने कपड़ों का क्या करें बॉन्ड भैया, क्या इन्हें फेंक दें? CROOKBOND ने कहा, नहीं, पैकेट बना लो, टूल बॉक्स में रख देंगे। मोटू बोला, ठीक है, मैं भी यही सोच रहा था। फिर दोनों ने कपड़ों का एक पैकेट बनाया और पार्क से बाहर की ओर चल पड़े। मोटू बोला, बॉन्ड भैया, सभी हमारी ओर ही देख रहे हैं, शायद उन्हें हमारे इन सुंदर वस्त्रों से ईर्ष्या हो रही है। CROOKBOND बोला, हो सकता है, लेकिन तुम्हें किसी की ओर देखने की कोई ज़रूरत नहीं। तभी पार्क में मदारी और भिखारी नामक दो व्यक्ति खड़े थे। भिखारी ने कहा, वह देखो, शायद वे वही हैं जिनके बारे में बॉस ने हमसे कहा था। मदारी बोला, हो सकता है, लेकिन माल उनके हवाले करने से पहले हमें उन्हें अच्छी तरह से चेक करना है। भिखारी ने कहा, हेलो मिस्टर लंजू पंजू। CROOKBOND बोला, क्या कहा, लंजू पंजू? ए मिस्टर, यदि हम हैं लंजू पंजू तो तुम्हारा बाप होगा गंजू फंजू। मदारी बोला, बहुत खूब, यही हैं वे। भिखारी ने कहा, कोड वर्ड का इन्होंने सही जवाब दिया है और इनका हुलिया भी वैसा ही है जैसा बॉस ने हमें बताया था। मदारी बोला, हाँ, ये वही व्यक्ति हैं, चलो माल निकाल कर इनके हवाले कर दो, इसके बाद हमारा काम खत्म। CROOKBOND बोला, ए, यह तुम दोनों क्या खुसुर पुसुर कर रहे हो, जल्दी से हमें रोकने का अपना मकसद बयान करो और अपना रास्ता देखो। भिखारी ने कहा, नाराज़ मत होइए उस्ताद, दरअसल हम यहाँ तुम दोनों का इंतज़ार कर रहे थे ताकि माल तुम्हारे हवाले करके अपने काम से छुट्टी पा सकें। CROOKBOND सोचने लगा, माल? ओ, ये तो कोई असामाजिक तत्व मालूम पड़ते हैं, अच्छा होगा कि हम लंजू पंजू ही बने रहें और असली मामले का पता लगाएं। CROOKBOND बोला, लाओ, कहाँ है माल? यहाँ ज़्यादा देर तक बातें करना हमारे लिए हानिकारक साबित हो सकता है। वैसे भी आजकल पुलिस शिकारी कुत्ते की तरह हम जैसे जरायम पेशा लोगों की गंध सूंघती फिर रही है। मदारी बोला, अभी लो उस्ताद। भिखारी, माल निकालकर उस्ताद को दे दो, बाकी का काम इनका। भिखारी ने कहा, यह लो उस्ताद, इस पैकेट में भांग, चरस, गांजा, हीरोइन, स्मैक आदि सब कुछ है और इस पैकेट को आपने कोठी नंबर तेरह लिंक रोड में पहुंचाना है, वहीं से आपको पेमेंट हो जाएगी। CROOKBOND बोला, ठीक है, समझ गया। मोटू ने कहा, लेकिन भैया। CROOKBOND बोला, तुम्हें बीच में बोलने की ज़रूरत नहीं, बॉस ने यह काम मुझे अपनी अक्ल से करने के लिए सौंपा है।
मोटू ने कहा, ठीक है भैया। मदारी और भिखारी ने कहा, अच्छा उस्ताद, अब हम चलते हैं, बॉस ने जितना हमसे कहा था हमने कर दिया। CROOKBOND बोला, ठीक है, तुम दोनों जाओ, बाकी का काम मुझ पर छोड़ दो। मोटू सोचने लगा, पता नहीं बॉन्ड भैया यह क्या चक्कर चला रहे हैं। मदारी बोला, पैकेट संभाल कर, यदि कहीं पुलिस के हाथ लग गया तो तुम्हारे साथ साथ हमारी भी खैर नहीं होगी। CROOKBOND बोला, चिंता मत करो, यह देखो, यह पैकेट गया इस पेट में। उसके बाद भिखारी व मदारी अपनी राह हो गए और CROOKBOND व मोटू अपनी राह। मोटू ने कहा, बॉन्ड भैया, आखिर तुमने यह क्या चक्कर पाल लिया? CROOKBOND बोला, यह चक्कर नहीं है प्यारे मोटू, बल्कि नाम कमाने का एक सुनहरा मौका है। इस चक्कर के पीछे जो भी व्यक्ति हैं वह नशीले पदार्थों का धंधा करता है। उस जैसे खतरनाक मुजरिम को पकड़कर हम देश की बहुत बड़ी सेवा कर सकते हैं। और तुम देखना मैं किस तरह इस धंधे में लिप्त तमाम लोगों को जेल की सलाखों के पीछे पहुंचाता हूं। मदारी व भिखारी से लेकर उनके बॉस तथा वे जो बॉस से नशीले द्रव्य लेकर दूसरे को बेचते हैं, कोई भी मेरे हाथों से नहीं बचेगा। मोटू बोला, यदि ऐसी बात है तो बॉन्ड भैया तुमने उन भिखारी मदारी को क्यों छोड़ दिया? उनके द्वारा तो हम आसानी से उनके बॉस तक पहुंच सकते थे। CROOKBOND बोला, मुझे विश्वास है कि वे दोनों अपने बॉस का अता पता नहीं जानते होंगे। यदि वे बॉस के खास आदमी होते तो बॉस यह काम सीधे उन्हीं से करा लेता, किसी तीसरे आदमी को इस काम के बीच में नहीं लाता। यदि हम अभी इसी समय उन पर हाथ डाल देते तो बॉस व अन्य लोग सतर्क हो जाते और हमारा कार्य अधूरा रह जाता। मोटू बोला, हाँ यह बात तो है। CROOKBOND ने कहा, चलो अब कपड़े के पैकेट को बॉक्स में डालो और पीछे बैठ जाओ। मोटू बोला, ओके बॉन्ड भैया। फिर शीघ्र ही CROOKBOND ने कहा, देखा मोटू भाई, कैसा विचित्र संयोग हुआ। न हम ऐसे कपड़े पहनते, न तुम ऐसी कटिंग कराते, न मदारी भिखारी हमें अपने बॉस का आदमी समझते और न हमें एक अपराधी का पता चलता। मोटू बोला, तुम ठीक कहते हो बॉन्ड भैया, लेकिन अब हम चल कहाँ रहे हैं? CROOKBOND ने कहा, लिंक रोड, कोठी नंबर तेरह, जहाँ हमें नशीले पदार्थों का पैकेट सप्लाई करने के लिए कहा गया है। सबसे पहले हम उसी को पकड़ेंगे। मोटू ने कहा, तो क्या सेठ गूंगामल जी से मिलने का विचार तुमने त्याग दिया है? CROOKBOND ने कहा, नहीं, उसकी कोठी भी लिंक रोड पर ही है, मौका पाकर उनसे भी मिल लेंगे। मोटू बोला, बॉन्ड भैया, क्यों ना कोठी नंबर तेरह में प्रविष्ट होने से पहले हम पुलिस को भी फोन कर दें, कोई अड़चन आएगी तो पुलिस संभाल लेगी। CROOKBOND बोला, वाह प्यारे मोटू, जिंदगी में पहली बार की है तूने अक्लमंदी की बात, वास्तव में अब तू भी मनमौजी की तरह बुद्धिमान होता जा रहा है। मोटू बोला, यानी एक कुत्ते की तरह? सत्यानाश, भला तारीफ करने का यह भी कोई तरीका है? CROOKBOND हंसने लगा। कुछ देर बाद CROOKBOND ने मोटरसाइकिल एक पब्लिक टेलीफोन बूथ के सामने रोक दी और पुलिस स्टेशन फोन मिलाया। दूसरी तरफ से आवाज़ आई, hello, Ramnagar police station. Crookbond बोला, अंकल पटाखा सिंह जी, यह मैं हूँ CROOKBOND, चेला ऑफ जेम्स बॉन्ड। पटाखा सिंह बोला, अरे यह तुम हो, कहो क्या बात है? CROOKBOND बोला, अंकल यदि आपको नशीले पदार्थों का धंधा करने वाले गिरोह को पकड़ना है तो तुरंत लिंक रोड कोठी नंबर तेरह पर पुलिस बल के साथ पहुंच जाइए, मैं भी आपको वहीं मिलूंगा।
पटाखा सिंह ने कहा, हेलो CROOKBOND, तुम कहाँ से बोल रहे हो और तुम्हें यह कैसे मालूम हुआ कि कोठी नंबर तेरह में नशीले पदार्थों के तस्कर सक्रिय हैं? हेलो हेलो। लेकिन CROOKBOND आगे कुछ नहीं बोला और रिसीवर रखकर बूथ से बाहर निकल आया। CROOKBOND ने कहा, मैंने अंकल पटाखा सिंह को फ़ोन कर दिया है, मुझे विश्वास है डैडी के साथ वे जल्दी ही वहां पहुंच जाएंगे। मोटू बोला, फिर तो हमें देर न करके तुरंत लिंक रोड पहुंचना चाहिए। CROOKBOND ने कहा, ठीक कहते हो, चलो। अगले ही पल CROOKBOND की मोटरसाइकिल लिंक रोड की ओर दौड़ी चली जा रही थी। लगभग 20 मिनट बाद CROOKBOND ने कहा, वह सामने रही कोठी नंबर तेरह, नीचे उतरो। मोटू के उतरने के बाद CROOKBOND ने मोटरसाइकिल एक तरफ खड़ी की और दोनों कोठी के मुख्य द्वार पर आ पहुंचे। मोटू ने कहा, अरे बॉन्ड भैया, जरा नेम प्लेट को तो देखो। CROOKBOND बोला, हैं, सेठ गूंगामल? मोटू ने कहा, बॉन्ड भैया, मुझे तो अब चक्कर कुछ और ही लग रहा है, कहीं यह जाल हमें फंसाने के लिए ना फैलाया गया हो। CROOKBOND ने कहा, ऐसा नहीं हो सकता मोटू, कोई भी अपराधी सांप के बिल में सीधे हाथ नहीं डाल सकता। हाँ, यह हो सकता है कि हम संयोग से सेठ गूंगामल के चक्कर में उलझ गए हों। खैर, भीतर चलते हैं, सेठ गूंगामल से ही सारी असलियत मालूम करेंगे। तभी चौकीदार ने कहा, ए, कौन हो तुम दोनों और यहाँ क्या कर रहे हो? CROOKBOND बोला, ओह चौकीदार, हमें सेठ गूंगामल जी से मिलना है, उन्हें कुछ सामान देना है। चौकीदार ने कहा, हम्म, क्या नाम है तुम्हारा? कुछ सोचकर CROOKBOND ने जवाब दिया, लंजू पंजू। सेठ से कहो लंजू पंजू उनसे मिलना चाहते हैं। चौकीदार बोला, ठीक है, तुम दोनों यहीं ठहरो, मैं अभी सेठ जी से इजाज़त लेकर आता हूँ। CROOKBOND ने कहा, ठीक है। CROOKBOND ने कहा, शुक्र है तरकीब काम दे गई। जिन लोगों को मदारी भिखारी ने नशीली वस्तुओं का पैकेट देना था, ज़रूर उनका नाम लंजू पंजू ही होगा। मोटू बोला, लेकिन बॉन्ड भैया, सेठ गूंगामल तो तुम्हें पहचानते हैं, अतः तुम्हें देखते ही क्या वे असली माजरा नहीं समझ जाएंगे? CROOKBOND ने कहा, इस भेष में सेठ जी तो क्या, मेरा बापू भी मुझे नहीं पहचान पाएगा, बस तुम चुपचाप तमाशा देखते रहो। तभी चौकीदार वापस लौट आया और बोला, भीतर जाइए, सेठ जी ने तुम्हें बुलाया है। CROOKBOND ने कहा, बहुत बहुत धन्यवाद भाई। CROOKBOND और मोटू के भीतर पहुंचने पर एक व्यक्ति ने कहा, क्या तुम्हारा ही नाम लंजू पंजू है? CROOKBOND और मोटू ने कहा, जी हाँ। वह व्यक्ति बोला, ठीक है, मेरे पीछे चले आइए। क्या CROOKBOND और मोटू सेठ गूंगामल को गिरफ्तार करने में सफल हो सके? मिस्टर एक्स यानी नशीली वस्तुओं का धंधा करने वाले गिरोह का बॉस वास्तव में कौन था? असली लंजू पंजू का क्या हुआ? मदारी भिखारी कौन थे और उनका क्या हुआ? CROOKBOND और मोटू का नया हंगामा वास्तव में क्या था? यह सब जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।